हलो एब्रिवन वल्कम बैक टो यर ओन चैनल साइन्स या जिमे की तुसी जान देऊं आप अपने चैनल ते साइन्स दी प्रिप्रेशन कार रहे हैं कॉंपिटिटिव एक्जाम्स दे लही अगर तुसी चैनल ते न्यू ओता चैनल नो सब्सक्राइब कार लो बैल आइकन नो प्रेस कार लो सो देट तो आनो डेली दी अपडेट मिल दी रवे अपा फिजिक्स दी मास्टर कैरडर दी सीरीस स्टार्ट किती हुई है जो आपा चैप्टर वाइस की है नानल एमसी की उसकार रहे हैं अज जो चैप्टर है होए थर्मो डाइनमिक्स इसदे अपा एमसी की उस करांगे ता इसदे बेसिक लियर होने बहुत जुरूरी है इस तो पहला देखो अगर आपा गल करिये तो अड़ा नोटिफिकेशन भी आ चुक है साइंस दा साइंस मैथ मीन्स मास्टर कैटर एक्जाम दा ता तुसी अपनी प्रिप्रेशन स्टाट कर सकदे हो जिनना स्टूरेंट्स ने नहीं कित्नी स्टाट हजे सब तो पहला डिसकस करांगे एमसी की उ देखो फर्स्ट एमसी की देख दिये हो The zeroth law of thermodynamics leads to the concept of मैंने तो अनू thermodynamics दे ला करवाए सी zeroth law First law And second law उनना दे बेसिस से तो अनू जो first आपा ला किता सी zeroth law उनना दे बेसिस से question पुछा गया कि जो zeroth law of thermodynamics है एक किस दे concept नो लीद कर दे Option A, internal energy Option B, heat content Option C, pressure Option D, temperature Option E, work done ताथ उसी दसने जो zeroth law है अपना first MCQ है ओ किस दे बेस सी? देखो, zeroth law of thermodynamics बेस सीगा temperature ताथ इस question दे right answer की आजेगा Option D आजेगा Next देख देया second MCQ The zeroth law of thermodynamics for three systems Three systems ही अपा गल किती सी A, B and C in the contact demands Means की डिमांड कर दे जो contact सी 0 थला दा Option A है A and B in thermal equilibrium A and B equilibrium दे विच सी Option B है B and C are in equilibrium Option C है A and C are in equilibrium Means जो three systems सी 0 थला दे विच उनना दे विच कौन-कौन equilibrium दे विच सीगा Option D है A, B, C are in thermal equilibrium या फिर A, B, C थिन्नो thermal equilibrium दे विच सी देखो 0 थला फ्थर्मोडाइनमिक्स की कहन दे ने 0 थला फ्थर्मोडाइनमिक्स 0 थला फ्थर्मोडाइनमिक्स कहन दे हैं कि अगर दो system A and B A and B जो two systems ने अगर A equilibrium दे विच ने अगर A है thermal equilibrium दे विच हैगे ने ता इस ना मतलब की है जो third system है means जो C third system है ओ भी की होएगा A ते B दे equilibrium दे विच होएगा मैंने तो अनू एदा चार्ट बना के वी दस्याजी एस वे दे ना अगर A अगर A ते B आपस दे विच equilibrium दे विच है ता जो third system है means C ए भी इनना नाल की होएगा equilibrium दे विच होएगा केड़े equilibrium दे विच thermal equilibrium दे विच ता इस question the right answer की होजेगा तो अड़े कोल option D इस दा भी right answer की होजेगा option D next देख दिया third MCQ देख दिया which of the following law of thermodynamics forms the basis of the definition of the temperature इनना विच हो केरा जो thermodynamics लाए जो base करदे temperature definition किस्ते temperature दे definition ते option A है first law option B है second law sorry zero law option C है second law option D है third law तुसी दस ने इनना दे विच हो केरा thermodynamics दलाए जो temperature basis है हुने में तो अदुसे जो जो जीरो थर्मोडाइनमिक्स है ओहो किस्ते basis है उस्ते जो definition है temperature basis है तो इस question दर राइट अंसर की हो जेगा तो अडेको option B हो जेगा clear next अपगल कर दिया next question दी देखो fourth MCQ देखो तो अडे zoom कर लेने थोड़ा जा हाँ जी इस basis दे देखो a thermodynamic state of a given sample of an ideal gas is completely disturbs if it's इनने की क्या हो है देखो जो thermodynamic states है किसे भी sample दी कोई भी sample ले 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 can they completely describe sorry completely describe करांगे if it is कितना होएगी अगर हो option A है pressure volume internal energy और आर नोन अगर आपनो यह तिन्ने चीज़ां पता हो option B है अगर आपनो pressure volume temperature and internal energy means 4 पता हो option C है pressure volume temperature आर नोन अगर तीन चीज़ां पता हो बस इनने आपस है विच जो variables ने उनना नो change किता हो है option D है pressure and volume आर नोन अगर आपनो pressure and volume पता है देखो अगर आपनो main गल करिये तो thermodynamic state किसे भी sample दी ideal gas दी completely अगर describe कर दिया हो by any two two of its four state variable means four variable दे विचो four variable दे विचो कोई भी two variables की ने function नो describe कर देने देखो ideal gas दी equation की हों दी है PV is equal to nRT एददा ही हों दी है ता कोई भी देखो चार अगर आपना गल करिये इस तो अलावा अपने four state variable केड़े हों दिया है pressure, volume, temperature and internal energy unal donate कर दिया तो main ले describe किसे द्वारा किता है जन्द है कोई भी two function दे इनना चारा दे विचो कोई भी two तो देखो इनना दे विच मेल आपनों first three option दे विच three three given है option D दे विच two given है तो इसलिए option D right हो जेगा confuse नहीं हो ना तो आनो pressure volume देना एददा भी आ सकते pressure and temperature volume and internal energy means जित्थे दो functions होंगे क्योंकि चारा दे विचो कोई भी two किया ideal gas equation दिस्क्राइब कर पान दे clear next देख दिया next question किया 26th question देख दिया which of the following is not a thermodynamic coordinate इनना विचो thermodynamic coordinate केरा नहीं है options जित्ते होंगे तो आनो gas constant pressure, volume, temperature ता इस दी अगर आपा गल करिये ता thermodynamic coordinate दी गल करिये ता मेली three coordinate होंगे thermodynamic दे pressure, volume and temperature इस three coordinate होंगे जो की describe कर दिया, state दिस्क्राइब कर दिया कि इस दी state thermodynamics mixed state दिस्क्राइब कर दिया बट जो अपना R है जो इनना ने gas constant इता है एता एक constant है universal constant है जिसदी value की नहीं होंदी है 8.314 joule per mole per Kelvin इस भी दे ना, per mole per Kelvin ता एता एक constant है जिसदी कोई fixed value है ता इस question दा right answer की होजेगा तो अडेकोल option A gas constant clear? next mcq I think अपना 5 होगे 6th mcq देख दिया 6th mcq देखो 6th mcq 5.6 liter of helium gas at STP ता अडेकोल गिवन की है 5.6 liter दित्ती होई है helium gas गिवन है compressed to 0.7 compressed किती है 0.7 taking the initial temperature of T1 initial temperature T1 है ता work done in the process तुसी work done दसने कि किद्धा process देविच होएगा या किद्धा तुसी निकाल सकदेऊ ता इसनू पहला पता होना चाहिदा कि work done निकाली दा किद्धा ता तुसी easily इसनू solve कर सकदेऊ हाँ जी solve कर दिया देखो अगर आपका गाल करिए just a second इद्धा साइट दे कर दिया हाँ जी देखो अपनू पता है जो temperature T, V, gamma-1 किस दे equal हुन्दे constant दे इस दा मतलब कि हुन्दे T1, V1 the power gamma-1 is equal to T2, V2 the power gamma-2 देखो गामा की आए थे गामा है monoatomic gas दे लेई आपका किन्नी value लेने है 5 by 3 लेने है clear ता इस वे दे नल करिए gamma-1 है ता value निकाल लेने है gamma-1 करांगे 5 by 3 minus 1 करांगे 3 LCM किन्न आजाएगा 2 by 3 उन्द आपका values नू पुट कार दिनने है देखो T1 आपकानू दित्ता नहीं हुया constant है बट आपकानू वोलियूम दित्ते हुया इक है 5.6 दी पावर की आजेगा 2 by 3 second one is T2 दूसरा वोलियूम अपकानू गिवन सी 0.7 दि पावर किन्नी आजेगी 2 by 3 2 by 3 clear इस वेदे नाल करिए अगर आपका इसनों solve करिए अगर इसनों solve कर दिया आपकानू अपकने वेल्यू निकार ली T1 by T2 मैं एक साइड लेगी ते उस साइड 0.7 by 5.6 दी पावर होल कार ली किन्नी आगी 2 by 3 आगी 0.9 पॉइंट कैंसल 7 8 जा 56 ता अगर इत्थी अपने कोल की आगया इन्नों T2 by T1 कर सक दिया किन्ना बनजेगा 8 by 1 दी पावर 2 by 3 S वेदे नल कार सक दिया 8 नू की लिख सक दिया आपका 8 नू अगर आपका 2 वेदे विच तोड के ब्रेक करके लिख सक दिया ता T2 दी वैल्यू किन्नी आजेगी T1 में उद्दर ले जाननी है 8 नू की लिख सक दिया 2 दी क्यूब दी पावर 2 by 3 इंटू की आजेगा T1 3 नल 3 कैंसल 2 दी पावर 2 करांगे T2 की इसदे एककोल आगया 4 T1 दे एककोल आगया हुन आपका पता की करना सी work done on the system ता work done की इसदे एककोल होंदा है N R delta T means change in temperature upon gamma minus 1 अगर आपका गल करिये देखो इतनी आपका T2 दी value निकाल ली ता इसवे देना gamma किनना सी अपने कोल 5 by 3 नीचे की आजेगा minus 1 भी है इस दी value आपका निकाल ली सी किननी आगी सी 2 by 3 उपर अगर आपका गल करिये R T1 एदा ही आजेगा ते अपने कोल temperature आया कि इसे equal है 4 T1 दे ता अपका की कर सकते हैं हां जी देखो N इदा ही आगया देखो इतनी अगर आपका गल करिये ता temperature की बांजेगा delta T की हुन दे T2 minus T1 हुन दे clear ता इस वे देना अगर मैं देखा हूं ता किनना बन गया अपने कोल N दी हजी आपका value निकालनी है R T2 दी value किननी सी अपने कोल 4 T1 minus T1 करता अपका value पुट करती substitute करती नीचे अपने कोल किनन है 2 by 3 clear देखो अगर मैं गल करां एदे विच्चो इसनो minus करांगे ता की बांजेगा 3 T1 N R 3 T1 clear नीचे अपने कोल 3 ऊपर चला जाएगा नीचे की आजेगा अपने कोल 2 आजेगा इससे तो अगर आपका solve करें अपने कोल किनना बन गया 9 N R T1 upon 2 clear हुन देखो N दी value निकालनी देख दिया जो N दी value है वो N दी value कितना आएगी अपने कोल जो given सी गा उसे तो अपा start करांगे STP थे 22.4 L कोई भी gas दा की दे इककोल हुन दे 1 mole दे clear ता अपने किस दा find out करना सी 5.6 L दा किनना आजेगा 5.6 by 2 22.4 इसनो cut करके तो अपन 1 by 4 moles आजांगे एंदी value आगी अपने की करांगे value नो की करदांगे? put करदांगे जोदों आपा value नो put करांगे देखो उपर equation देख दिया एदे विच्छी कार दिया एंदी value किननी put हो जेगी? 1 by 4 r t1 नीचे अपने कोल की है? 2 किनना बन जेगा? इस तो देखो 9 by 8 r t1 देख दिया अपनी केडी option की है right हो जन्दी है I think check करना पाएगा just a second हाँ जी देखो इस question दा right answer की आगया अपने कोल option A आगया clear, थोड़ा जे लेंथी सीगा but I think तो नू समझ आ चुक्या next देख दिया next question देखो a thermodynamic process in which the system is insulated from the surrounding surrounding तो insulated है no heat flow between the system and surrounding कोई heat flow नहीं कार ली तुसी दसने केड़ा process होईगा बिलकुल easy question है option A है isothermal process option B है adiabatic process option C है isochoric process option D है isobaric process देखो बिलकुल सही है इस question the right answer option B होजेगा adiabatic process की होंदे जो insulated होवे surrounding तो heat flow ही नहीं करे system ते surrounding ते means delta क्यों की होजे अपना zero होजे उसनों की बोल देखो adiabatic process बोल देखो clear, next question next है the thermodynamic process in which no work is done on or by the gas जीज़े वीच कोई भी काम नहीं हो रहे on or by the gas उसनों की बोल देखो option A है isothermal process option B है adiabatic process option C है cyclic process option D है isobaric process option D है isocoric process देखो, इनना ने की किया कोई भी काम नहीं हो रहे by the system कोई काम नहीं हो रहे है इस दा मतलब किया अपने को जो work done है वो की हो जोगी 0 work done 0 कि दा होएगी जो अपने को डेल्टा V change in volume की होएगा 0 means volume की होएगा constant हुन देखो volume constant कदो हुन देखो जोदो केडा process होवे isocoric process ता इस question the right answer की आजेगा option E आजेगा clear? next देख दिया next MCQ देख दिया next देखो when water is converted into ice जोदो आपा water नू ice दे विछ बरफ दे विछ convert कर दिया तो ओधी entropy की हो जन दिया तो आनों मैं entropy करवाया थी जिसनों SNL donate कर दिया entropy क्यों दिया randomness जिदे विछ particle randomly कितना randomness नो की कहने आपा entropy कहने आपा entropy कहने entropy option E है increase होएगी option B है decrease होएगी option C है same रहेगी option D है पहला decrease होएगी फिर increase होएगी देखो entropy में होने दस है randomness होन जोदो पानी तो water तो ice बान गया इस दा मतलब liquid तो की बान गया solid बान गया solid दे विछ तब particles move ही नहीं कर पान देता disorder की हो जुगा decrease हो जुगा इस दा मतलब entropy भी की हो जुगी this question the right answer की हो गया option B हो गया next question देखो next देख दिया next देख 200 calorie of heat is given to a heat engine कोई भी heat engine नो की है अपने की provide किती है 200 calorie दी heat provide किती है इस तो बात की है तो so that it rejects 150 calorie जीज़दे विच्च 150 calorie उनना ने की कारता reject कारता if source temperature is 400 Kelvin source temperature की इनने अपने को 400 Kelvin है sink the temperature आपा की करने है पता करने है देखो इस दे विच आपा की करांगे जो इन numericals ने कई वार छोटे बन जान दे इसलिए में तो नो numericals भी की किती है add किती है सब तो पहला अपने को temperature source दा given है किनना 400 Kelvin Kelvin Q1 मैंनाल मैंने मैंने Q2D अगर मैं गल करा अपने किननी heat reduce करती 150 calorie clear next अगर sorry इथे 200 आएगा यह temperature है अपने heat लिख रहे है 200 calorie temperature T1 अपने कोल किनना है 400 Kelvin दितता होए इथे calorie आएगी 400 200 calorie and 400 Kelvin clear अपने अगर गाल करिया अपने टेंपरेचर कितना पता कर सकते है एथे में शोग कर दिया देखो Q1 change of heat Q1 by Q2 heat कि इसदे इक कोल हुनदे change in temperature T1 by T2 अपने कोल Q1 T2 दी value निकालनी है 1 side T2 कार लो बाकि सब 1 side कार लो Q2 by Q1 multiply T1 इही बाझे कि जदो एनो उदर ली side लेके जामागे उन अपने कोल Q2 किनना सी 150 Q1 किनना सी 200 T1 अपने कोल किनना 400 0-0-0 cancel 2-0-4 cancel 2-1-50 नो 2 ना multiply करांगे 300 300 Kelvin तो अड़की आजेगा Answer आजेगा देखो right answer की है अपने कोल Is question the right answer है Option A क्लियो, नेक्स देख दिया, नेक्स कोशन देखो, नेक्स है जी अपने को, अगर तो अडेकोल एफिशेंसी 100% हो जान दिये, तथ उसी दसने कि सिंक दा टेम्परेचर की ना होएगा, एफिशेंसी दा फॉर्मूला के इटा की दे, इक्कोल हुं दे, 1-T2 by T1, इस वेदेनल हुं दे, T1, देखो हुन अगर अगर अपा गल करिये, अपानू की दिता होएँ, जो सोर्स दा टेम्परेचर है, ओ की हुं दे, हायर हुं दे, देन सिंक दा टेम्परेचर, अपानू एफिशेंसी की देती, 100% देती, 100% मतलब की है, 1 पूरी है, 1-T2 by T1 आगया, इस वे देना, तब 101 की होगया अपना, कैंसल होजेगा, ठीक है, इदधर लेए हमांगे अपना, इसनों 101 की होजेगा, कैंसल होजेगा, इसना मतलब T2 अपने कोल कीज़ दे, एक कोल आजेगा, इदधर 0, इदर मैं लिखी दिने, एक स्टेप, 1-1 होजेग इसना, मतलब की होगया, अपने कोल T1 की होगी, अपने कोल इन्फिनिटी होगी, तब देग गया केड़, ओपने कोल ऑप्शन राइट है, इसने विच ऑप्शन के राइट होगया, इसना, जीरो कैल्वीन की होगया, राइट ओप्शन, I hope तो अनू, सारे MCQ समझ आ चुके, इने clear हो चुक्क है फिर भी अगर तो अनों कोई doubt होया तो तो उसी comment box दे विच comment करके पुच सकते हूं next देख दिया next mcq हाँ जी next question है इस दे विच तो अनों ग्राफ रिप्रेजेंट किता हुए a graph of pressure and volume versus volume for an ideal gas for different processes is the shown in the curve oc represent उसी दसने oc की रिप्रेजेंट कर रहे है देखो जो graph है तो अनों graph देखने आने चाहिए है जो अपना oc है यह रिप्रेजेंट एक इसदी curve बन रही है यह o भी तो नीचे है means नीचे वालनों sti पर कट रही है ता एक इसदी है अगर आपका गल करिए ए एडियाबेटिक प्रोसेस दी अपने कोल कर्व है कौनसी oc ता इस question दी अगर आपका गल करिए ता इस question दी राइट अंसर की होजेगा अगर आपका गल करें बन प्रेशण की चल रहे है तो अपने कोल क्यी रिप्रेजेंट हो रहे है आइस लास्ट अपने कोल की रहागी सफमिल सो थर्मल थे नेक्स थी कुल, लडेक्सब्स, अबने को पूराइए यह के वी यह का लोगवन हो गाले हसे जिल आइज है को दो सब्सक'm कराद क्विए Aujourd' अगर तो अड़ा कोई डाउट होया तो सी कमेंट बोक्स दे विच पुछ सकते हो और चैनल नो स्पोर्ट करो नेक्स्ट लास्ट कोश्चन देख दिया आज देले इन वीच ओफ ता प्रोसेसेस जस दा इंटर्नल नरजी ओफ ता सस्टरम रिमेन कॉंस्टेंस इन वीच ओफ दे विच जो इंटर्नल नरजी यू है ओपनी की रहेगी कॉंस्टेंट रहेगी एदसने option A है adiabatic option B है अपने को आइसो कोरिक option C है आइसो थर्मल option D है आइसो बारिक देखो adiabatic दे विच ता heat exchange ही नहीं होंदी आइसो थर्मल धे विच मेंने temperature constant होंदे जदो temperature constant होएगा मतलब temperature की होएगा तो अदो constant होएगा तो इसदे नाल ही अगर आपा गल करिये ता आपनी जो इंकर देंटर्नल एनरजी है जो किस दा function होंदे यू किस दा function होंदे temperature दा delta T दा OV की होजेगा constant होजेगा ता इस वे नाल इस question दा right answer की होजेगा प्रिकुल option C I hope तो नू सारे जो MCQC समझ आ चुके हैं please feedback जरूर दें तो नू questions कितना दे लगे हैं ते questions समझ आ गया हैं इस तो इलावा share करो वीडियो नू like करो ति अपने marks दस्यों किन्ने बने तो DMC की उस किन्ने correct गए है और टेलिग्राम ग्रूप नो तुसी जोईन कर सकते हूँ अगर तुसी टेलिग्राम ते हूँ ता टेलिग्राम ग्रूप जोईन करो description box ते विच मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी थेंक यू सो मच थेंक यू